हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो आ चुकी हूँ मैं sidnaaz का एक बहुत ही क्यूट और इमोशनल मोमेंट बीबी हाउस से आप सबके लिए लेकर। आप प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि इसमें आप सिद्धार्थ और shehnaaz का बहुत ही ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट देख पाएंगे। तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें क्योंकि sidnaaz मोमेंट और sidnaaz की सारी लेटेस्ट अपडेट मेरे चैनल से आप तक पहुंचती रहती है। तो गाइस ये तब का सीन है जब पूरे पाँच छः दिन हो चुके थे और इन दोनों का जो झगड़ा है वो सॉल्व नहीं हो पा रहा था। सिद्धार्थ और shehnaaz के बीच में बहुत ज़्यादा गलतफहमियाँ बढ़ चुकी थी और हम सभी सिडनाजियंस भी उस समय बहुत ज़्यादा दुखी थे क्योंकि ये दोनों ही मानने को तैयार नहीं थे। अब सिड मनाने आ चुका है shehnaaz को और shehnaaz को मनाता है इस समय। तो ये सबके लिए एक मुंह तोड़ जवाब था जो ये समझते थे कि हमेशा shehnaaz ही सिद्धार्थ को मनाती है, लेकिन इस बार देखने को मिला कि सिद्धार्थ shehnaaz को कितना ज़्यादा मना रहा था। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बार shehnaaz को मनाने आया था सिद्धार्थ। तो shehnaaz कहती है कि जब मैं तेरा करती हूँ ना, मुझे बहुत फ़र्क पड़ता है यार तुझसे, मैं तेरा करती हूँ, तुझे मनाती हूँ और तेरे लिए रोती हूँ और वो सब सच होता है। लेकिन यहाँ पे सब लोग कहते हैं कि वो ड्रामे हैं, वो सब सच है, मैं दिल से करती हूँ। तो सिड कहता है तू बोलती है, तू करती है, तो वो तेरे लिए सब ठीक है, लेकिन मैं बोल नहीं पाता, लेकिन मैं करता हूँ, लेकिन तुझे वो दिखता ही नहीं है, तो ठीक है, इसका मतलब मैंने तेरे लिए कुछ कहा ही नहीं, तो तू इस गलतफहमी में ही जी। यही फ़र्क था गाइस सिद्धार्थ और shehnaaz में। shehnaaz बोल के बता देती थी हर चीज़ और सिद्धार्थ उतना बोल नहीं पाता था, वो अपने एक्शन से हर चीज़ को दिखाता था जो कभी-कभी बहुत सारे लोग नहीं समझ पाते थे। ऐसा कहकर सिद्धार्थ वहाँ से चला जाता है। तो गाइस उस समय मेरी भी सांसें थम जाती है, मेरे भी आंसू आ गए थे कि सिद्धार्थ तो चला गया, अब shehnaaz कैसे मानेगी। लेकिन अगले ही पल गाइस सिद्धार्थ वापस आ जाता है। ये देखकर मुझे इतनी ज़्यादा अंदर से खुशी मिली गाइस कि मैं आपको बता नहीं सकती। और सिद्धार्थ वापस आ जाता है और shehnaaz को अब अलग तरीके से मनाता है। कहता है तूने तो बोल दिया कि मैं उन लोगों के साथ बैठता हूँ और बात करता हूँ जो तुझे भला बुरा बोलते हैं, तो तू एक बात बता कि तू क्या कर रही है। तू तो उन लोगों के साथ बैठती है जो मुझे बुरा बोलते तो क्या मेरे साथ बहुत ज़्यादा बुरा कर भी चुके हैं, तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। गाइस इस बात में बहुत गहराई थी सिद्धार्थ के कि क्या उसे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। shehnaaz कुछ अगर कर रही है तो सिद्धार्थ को भी उससे फ़र्क पड़ता था। उस घर में सिद्धार्थ को किसी से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन shehnaaz अगर कुछ करती थी तो उस बात से सिद्धार्थ को फ़र्क पड़ता था, क्योंकि सिद्धार्थ के मन में shehnaaz के लिए फीलिंग्स थी।
जो खुलकर वो कभी-कभी झगड़े में ही सही बताता था, दिखा देता था सबको कि shehnaaz उसके लिए मैटर करती है। के साथ सिद्धार्थ बैठ रहा था, वो शायद दिखाने के लिए ही सही कभी shehnaaz का साथ दे भी देते, उसके लिए अच्छा कर भी देते, लेकिन shehnaaz जिस जिनके साथ बैठ रही थी वो कभी भी shehnaaz का अच्छा नहीं करते। और ये बात शायद shehnaaz भी समझ चुकी थी, सिद्धार्थ की बातें समझ चुकी थी। फिर वो दोनों बेड पर लेट जाते हैं। shehnaaz भी थोड़ा-थोड़ा सा समझ चुकी है सिद्धार्थ की बातों को और सिद्धार्थ भी shehnaaz को मना रहा है अभी भी। shehnaaz कहती है I always shock you, तो सिड कहता है no darling you don't usually shock me. तो shehnaaz कहती है always shock you, that's why we are in distance and you don't like my हरकतें। फिर shehnaaz कहती है टीम में वर्क करना चाहिए वो ठीक है, लेकिन अपना खेलना चाहिए क्योंकि यहाँ कोई भी किसी का नहीं है। और मैं तो शायद इसे पहली बार ही गुस्सा निकाल रही हूँ ना, क्योंकि मैं तो कभी बात किए बिना रह ही नहीं सकती, अकेली नहीं ना रह सकती मैं। तो सिड कहता है कब अकेली रही बे तू, हमेशा मैं तेरे साथ रहा हूँ। फिर shehnaaz कहती है मैं क्या कर रही हूँ, मैं किसके गेम में हूँ यार, मुझे करने दे, और उठकर वहाँ से जाने लगती है। तो सिड को लगता है यार ये तो मानी नहीं और ये तो फिर जा रही है, मुझसे बात करेगी या नहीं। इतने में shehnaaz फिर कहती है तुझे अगर वैसे बात करनी हो तो कर, पर ये टीमों टूमों की बातें ना मुझसे मत किया कर। तो सिड एक ठंडी सी सांस लेता है कि चलो यार कम से कम बात तो करेगी, क्योंकि सिद्धार्थ भी नहीं रह पाता यार shehnaaz से बात करे बिना, क्योंकि बिग बॉस में ये दोनों ही थे एक दूसरे के लिए जो एक दूसरे की फीलिंग्स को बहुत अच्छी तरह से समझ पाते थे। तो सिड लेटा है बेड पर और shehnaaz खड़ी है, तो सिद्धार्थ इशारा करता है आजा इधर। तो उस समय आप shehnaaz के फेस का ब्लश देखिए, क्योंकि shehnaaz पलट कर दूसरी तरफ आ जाती है और उसका आप फेस देखिए गाइस, इतना ज़्यादा ब्लश कर रहा है और उसे देखकर हम सब सिडनाजियंस भी बहुत ज़्यादा खुश थे। तो सिद्धार्थ भी पलट कर देखता है कि कहाँ चली गई यार, आ, आ रही है या नहीं आ रही। और अगले ही सीन में हम देखते हैं कि shehnaaz आ जाती है सिद्धार्थ के साथ उसके बेड पर। इतनी लंबी जो लड़ाई चल रही थी इन दोनों के बीच में, उसमें ये सीन देखना गाइस हम सिडनाजियंस को दिल से खुशी दे रहा था, दिल से सुकून दे रहा था। अब shehnaaz आ जाती है सिद्धार्थ के पास और जो तकिए की एक दीवार उनके बीच में होती है उसे भी हटा देती है और गालों को सहलाने लगती है सिद्धार्थ के और क्विल्ट को अपने सर तक डाल लेती है और कहती है यार मुझे शर्म आ रही है। तो सिड बोलता है क्यों, क्यों शर्म आ रही है? फिर shehnaaz कहती है यार अब तो झगड़ा नहीं करेगा ना मुझसे, तो गुस्सा तो नहीं करेगा ना मुझसे? तो सिड कहता है पता नहीं यार। और जब लेटे होता है ना shehnaaz के साथ सिद्धार्थ, तो उसके फेस पे भी आप एक सुकून, एक प्यार साफ तौर पर देख पाएंगे। और shehnaaz जिस तरह से Sidharth के फेस को सहला रही थी, गाइस Sidharth को भी सुकून आ गया था। और shehnaaz क्विल्ट में से झाँक कर ही Sidharth से बात कर रही है, उसे प्यार से हग कर रही है और दोनों बहुत ज़्यादा साथ में इस पल को इंजॉय कर रहे हैं। और हम सब सिडनाजियंस के लिए भी वो पल बहुत ही ख़ास था क्योंकि एक लंबी लड़ाई के बाद ये दोनों इस तरह से साथ में थे। गाइस इस लड़ाई के बाद जो इनका बॉन्ड था वो और भी ज़्यादा गहरा हो चुका था। इस लड़ाई के बाद बहुत सारे लोगों को मुंह तोड़ जवाब मिल सका था कि इनके बीच में कोई नहीं आ सकता। और देखिए ना गाइस, तब से आज तक ये दोनों साथ हैं और हम इनके साथ हैं। ये बहुत प्यारा पैचअप था हमारे sidnaaz का। आपको कैसा लगा मुझ मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और आप सब मेरी फैमिली हो तो अपना ध्यान रखना और मुझे सपोर्ट करना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना।